हमारे पूर्वज health साइंटिस्ट थे, उनको मालूम था कि जब भी चेंज ऑफ वेदर आएगा, शरीर के अंदर डिटॉक्सिफिकेशन होती है, शरीर बुखार के माध्यम से, जुकाम के माध्यम से, गला खराब, खांसी के माध्यम से अपने टॉक्सिन्स बलगम आप बाहर फेंक के शरीर की डिटॉक्सिफिकेशन करके, शरीर की शुद्धि करके शरीर आने वाले छः महीने के लिए तैयार होता है अगले आने वाली मौसम का, आने वाली गर्मी का सामना करने के लिए। फिर छः महीने बाद नवरात्रे आते हैं, फिर उसी समय चेंज ऑफ वेदर आता है, फिर शरीर दोबारा से तैयार होता है सर्दियों के मौसम का सामना करने के लिए। उसको दोबारा से तैयारी करने के लिए आ, ये जो जुकाम, नज़ला, बुखार आता है, ये हमारी भलाई के लिए आता है, शरीर की सफाई के लिए आता है, किसी नुकसान के लिए नहीं आता। जब ये सीधे साधे सीधे सादा सिंपल बुखार था तो हमने बार बार तरह तरह की औषधियों का प्रयोग कर कर के इसको अंदर दबा दबा के इसको बिगाड़ा, तो हर साल और बिगड़ा हुआ, फिर और बिगड़ा हुआ बुखार हमारे सामने आ रहा है, क्योंकि हम उसको समझ नहीं रहे कि इसको ठीक करने का सही तरीका क्या है। बहुत पहले फरवरी 2020 में हमने एक वीडियो यूट्यूब पे डाला था, वो आज भी उपलब्ध है। उसमें हमने ये बोला था कि आज कोरोना आया है, आने वाले समय में महाकोरोना आएगा। अब कहा जाता है कि जो वायरस है कोरोना का, पहले वाला वायरस जो है वो बिगड़ गया है। तो जो पहले वाला वायरस जो बिगड़ गया है उसका कारण वो इसलिए बिगड़ गया है कि उसको अंदर ही दबाया गया है, उसको ट्रीट करने का तरीका साइंटिफिक नहीं है, अनसाइंटिफिक तरीका है। तो एक बात आप नोट कर सकते हैं और मेरी बात को रिकॉर्ड कर सकते हैं, ये कोरोना कहीं जाने वाला नहीं है। जो वैक्सीनेशन जितनी भी आती है आ लो, जो आ ले, जो भी करना है कर लें, ये जाएगा कहीं नहीं। हर छः महीने बाद जब जब चेंज ऑफ वेदर आएगा इस ये बढ़ेगा, जैसे अब बढ़ रहा है। जैसे ही मौसम सेटल हो जाएगा ये सेटल हो जाएगा, फिर छः महीने बाद फिर ये बढ़ेगा। आप देख लेना, यही होगा। तो हमें अपनी भारतीय संस्कृति के ऊपर, पूर्वजों के ऊपर विश्वास करना चाहिए। तो हम बाहर वाली साइंस को, विदेशों की साइंस के ऊपर विश्वास करते हैं, तो हमें अपनी साइंस के ऊपर विश्वास करना चाहिए। हमारी साइंस ये कहती है कि अगर चेंज ऑफ वेदर के दौरान, नवरात्रों के दौरान हम ठीक तरीके से उपवास कर लें जैसे हम बताएंगे, कुट्टू के आटे के पकोड़े वगैरह या दूध और दूध से बने हुए पदार्थों का, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक का प्रयोग ना करें उपवास वाले दिनों में, तो हमारे भारत के अंदर कोई वायरस, कोई कोरोना, कोई कोई किसी को कुछ परेशान नहीं करेगा। लेकिन हम लोग या तो उपवास करते नहीं, अगर करते हैं तो उसको गलत तरीके से करते हैं। अब हमारा एनएलएस का एक वाइट चार्ट है। इस वाइट चार्ट को हम कब फॉलो करते हैं? जब जब हमारे शरीर के अंदर कोई अक्यूट डिजीज आती है, नज़ला, जुकाम, उल्टी, दस्त, बुखार, खांसी, इस तरीके का कोई रोग आता है, उस समय शरीर गंदगी को बाहर निकाल रहा होता है और दोबारा रिफ्रेश होने की तैयारी कर रहा होता है। उस अवस्था में कुदरत की तरफ से हमारी भूख को मार दिया जाता है। आप गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली को देखो, वो बीमार होने पर अपना भोजन छोड़ देते हैं। आप अपने घर में उसको पाल के रख के देख सकते हैं। एक मानव ही है जो बीमार होने के बाद भी खाता रहता है। कुदरत की औरतें से हमारी भूख को मार दिया जाता है। पंजाब की एक कहावत है, जर जुकाम परौना। परौना, परौने को पंजाबी में परौने का मतलब क्या होता है?
मेहमान,
मेहमान। जर, जर का मतलब बुखार, जुकाम का मतलब जुकाम, परौने का मतलब मेहमान।
बुखार, जुकाम, मेहमान,
जर जुकाम परौना, तीन दिन खाने को ना दो तो मुड़के नहीं आना। बुखार को, जुकाम को और मेहमान को अगर तीन दिन तक कुछ खाने को ना दो तो वो दोबारा वापस नहीं आते हैं। अब मेरा सवाल, मेरा सवाल, ये कहावत मैंने बनाई? हेलो, नहीं बनाई। ये कहावत वर्षों से, सदियों से, जब से पंजाबी भाषा पैदा हुई है तब से बनी हुई आ रही है। हमारे पूर्वज कौन थे?
health scientist,
health scientist. उनकी तरफ से वो कहते हैं कि जब जब आपको बुखार आ जाए, जुकाम आ जाए, तो अगर तीन दिन तक आप भोजन को छोड़ देते हैं तो दोबारा वापस नहीं आएगी। अगर कोरोना आ जाए, अगर तीन दिन तक आप भोजन को छोड़ दें तो कोरोना नहीं आएगा। हमारे साथ गड़बड़ क्या हुई? हम बुखार आने पर ना तो खाना छोड़ते हैं और ना ही हम दवाई छोड़ते हैं। दवाई के माध्यम से भी बुखार अंदर दब जाता है और अनाज खाने से बुखार बिगड़ जाता है।
जो बड़ी उम्र के हैं मेरे जैसे सफ़ेद बालों वाले, उनको ढूंढो, उनसे पूछो कि पहले के वैद्य जो हमारे भारतीय वैद्य थे, वो बुखार होने पर भोजन अनाज बंद करते थे या खिलाते थे?
बंद करते थे।
बंद करते थे। क्यों? एक पुड़िया देते थे, वो पुड़िया से बुखार ठीक हो जाता था। वो पुड़िया भी इसलिए देते थे कि उनको पता था कि अगर लोगों को पुड़िया नहीं देंगे तो लोग मानेंगे नहीं। हमारे पूर्वजों ने नव उपवास, नवरात्रों में उपवास इसलिए रखे कि भाई अगर आप उपवास करोगे आपको भगवान मिल जाएंगे, आप, आपकी भक्ति बढ़िया हो जाएगी। वो भी सही है, लेकिन उन्होंने भी इसीलिए भगवान का नाम ले दिया कि अगर इनको ये कह दिया कि आप बीमार नहीं पड़ोगे तो लोग नहीं मानेंगे, क्योंकि लोग health, health को इग्नोर करते हैं। उन्होंने ये बहाना बनाया। तो अब पहले एक पुड़िया से बुखार ठीक होता था, आज आप दो दो हफ्ते दवाइयाँ खाते रहते हो, मुट्ठी मुट्ठियाँ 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 भर के दवाइयाँ क्या खाते रहते हो, बुखार फिर भी ठीक नहीं होता। अब जब आपका बुखार ठीक होता है, आप कहते हैं बुखार तो ठीक हो गया, अब कमजोरी रहेगी, ये धीरे धीरे जाएगी। अगर आप हमारे तरीके से बुखार को ठीक करोगे तो आप पहले से ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाएंगे बुखार ठीक होने के बाद। हमारे एक्सपीरियंस में लोग कोरोना होने के बाद उनकी रिपोर्ट्स हमारे पास हैं, ठीक हो चुके हैं, उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव पहले और बाद में नेगेटिव हो चुकी है। आप भी ठीक हो सकते हैं। करना क्या है? सबसे पहले आपने भोजन को बंद करना है। भोजन को बंद करके फिर आपने लेना क्या है? लेने के लिए आप एनएलएस के वाइट चार्ट को फॉलो करेंगे। कैसे?
एनएलएस का वाइट चार्ट फॉलो करने के लिए आप थोड़ी देर के लिए, जितनी देर आपसे रहा जाए, केवल पानी पानी पर रह सकते हैं। जैसे लिखा है जल आचमन, जितनी देर भी आपसे रहा जाए, एक घंटे, दो घंटे, आधा दिन, जब तक आप रह पाएँ। जब आपको लगे कि जल आचमन पर नहीं रह सकते, फिर आप रसाहार उपवास, ग्लूकोज उपवास करेंगे, जिसमें आप नारियल पानी, कच्ची सब्जियों के रस, सफ़ेद पेठे का रस आधा पानी मिला के, सब्जियों का उबला हुआ पानी, ये चार चीज़ों में से कोई भी बदल बदल कर, या अगर एक ही उपलब्ध हो एक ही ले सकते हैं। अगर आपको गला खराब और खांसी है तो फिर आप सब्जियों का उबला हुआ पानी नहीं लेंगे, या तो आप पेठे का रस लेंगे आधा पानी मिला के, या फिर आप नारियल पानी लेंगे। इस तरीके से आप उपवास करेंगे। एक दो दिन के अंदर अंदर आपका नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, क्योंकि कोरोना के भी यही लक्षण है, ये ठीक हो जाएंगे दो तीन चार दिन के अंदर अंदर। जब आपके ये लक्षण ठीक हो जाएं उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे। जी।
जब आप लिक्विड Diet को फॉलो कर रहे हो और बुखार को, जुकाम को, अक्यूट डिजीज़ को, गले खराब को, खांसी को ठीक करने में लगे हुए हो। उस टाइम चार पॉइंट हैं आपके। पहला पॉइंट क्या है? आपने रसाहार लिक्विड Diet को फॉलो करना है।
भोजन करना।
दूसरा पॉइंट, पेट के ऊपर पट्टी लगानी है। आम हालत में दिन में दो बार, अगर अक्यूट डिजीज है, बुखार को ठीक करना है तो दिन में चार बार। गला खराब है तो गले की पट्टी और सिर में दर्द है तो माथे की पट्टी। आधा घंटे के लिए ये पट्टी लगेगी, गिल्ली ठंडी पट्टी, आधे घंटे बाद आप उतार सकते हैं। अगर आपके घर में एनएलएस का स्पाइनल टब बाथ है तो दो बार टब में लेट सकते हैं, दो बार पट्टी लगा सकते हैं। तीसरा पॉइंट, अनीमा। सुबह शाम दो टाइम लेना है, जिस टाइम आप बुखार को, कोरोना को ठीक करने में लगे हुए हो। तो एनएलएस का जो नॉन वायलेंट अनीमा है, इसकी आपको आदत नहीं पड़ती। सुबह शाम दो टाइम लेना है, अगर आपको कब्ज नहीं हो तो भी लेना है। अगर आप इसको नहीं लेंगे तो भी ठीक हो जाएंगे, मगर हम इसको लेने की सलाह आपको इसलिए दे रहे हैं कि अगर आपके घर में दो व्यक्तियों को बुखार हो, एक दवाई खाए, एक एनएलएस को फॉलो करे, हमारे वाला पहले ठीक होगा अगर वो अनीमा ले लेगा। अगर आप अनीमा नहीं लेंगे, आपको ठीक होने में तीन दिन की जगह छः दिन लग जाएंगे। घर वाले कहेंगे इस सिस्टम में कुछ नहीं रखा, चलो आपको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं और दवाई खिलाते हैं। इसलिए आप अनीमा ले लें। चौथा पॉइंट, अगर आपके थर्मामीटर में बुखार ना हो, सुबह सुबह सूर्य उदय होने के एक घंटे के अंदर अंदर आप शरीर के ऊपर धूप लगवाएं। ये चार चीज़ों को अगर आप फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से आपका नज़ला, जुकाम, उल्टी, दस्त, बुखार, अक्यूट डिजीज बिना किसी दवाई के ठीक हो जाएंगे। डरने की कोई ज़रूरत नहीं। एनएलएस का वाइट चार्ट कंप्लीट हुआ। जब आप ठीक हो जाएंगे तो एकदम से आप अपना कंप्लीट खाना ना खाएं, उसके बाद आप एनएलएस के ग्रीन चार्ट को फॉलो करें। ग्रीन चार्ट का मतलब आप जब तीन दिन भी लग सकते हैं, दिन गिनने की ज़रूरत नहीं, एक दो दिन ज़्यादा या कम भी लग सकते हैं। तो जैसे ही आप ठीक हो जाएं तो आप फिर एनएलएस का ग्रीन चार्ट फॉलो करेंगे। ग्रीन चार्ट में है कच्ची सब्जी, पक्के फल। सुबह के वक्त में एनएलएस का रसाहार लेंगे, सब्जियों का जूस, कच्ची सब्जी का जूस जैसे कि पेठे का रस, नारियल पानी, या किसी भी कच्ची सब्जी का रस। और दोपहर में कच्चे सलाद ले सकते हैं, शाम को चार बजे कोई एक रसाहार ले सकते हैं और रात्रि को कोई एक फल ले सकते हैं। ग्रीन चार्ट कितने दिन फॉलो करना है? अगर आपने वाइट चार्ट एक दिन फॉलो किया और आप ठीक हो गए तो फिर ग्रीन चार्ट एक दिन। अगर वाइट चार्ट दो दिन फॉलो किया, लिक्विड डाइट दो दिन फॉलो की तो ग्रीन चार्ट दो दिन। अगर ग्रीन वाइट चार्ट तीन दिन फॉलो किया तो ग्रीन चार्ट तीन दिन। इसके बाद आप नॉर्मल डाइट एनएलएस का येलो चार्ट फॉलो कर सकते हैं। नवरात्रों में आप नवरात्रे कैसे करेंगे? अब जो नवरात्रे आ रहे हैं।
नवरात्रों में उपवास करने के लिए हमारे पहले भी वीडियोस डले हुए हैं, आप देख सकते हैं, हम नवरात्रों में वीडियोस डालते हैं। इसके अलावा आप हमारे सामने ही बैठे हैं, अभी सुनिए। आप नौ नवरात्रे हैं, शुरू शुरू के दिनों में एक दिन, दो दिन, तीन दिन, जैसी आपकी क्षमता हो, जैसी कैपेसिटी हो, जैसा आपका अंदर से मन करे, आप एनएलएस के वाइट चार्ट को फॉलो करिए। नारियल पानी, पेठे का जूस, कच्ची सब्जियों के जूस, सब्जियों का उबला हुआ पानी। अगर आपकी health बिल्कुल ठीक है तो आप नींबू पानी भी ले सकते हैं, सब्जियों का सूप भी ले सकते हैं, एक बार दिन में एक बार। इनमें से कोई भी एक रसाहार ले लीजिए, आपकी मर्जी, एक दिन, दो दिन, तीन दिन। उसके आगे वाले जितने भी दिन बच गए उसमें आप एनएलएस का ग्रीन चार्ट फॉलो करिए। कच्ची सब्जी, पक्के फल उपवास आपको बताया हमने, सब्जियों का जूस, एनएलएस का कोई भी रसाहार, लंच में सैलेड, कच्चे सैलेड और डिनर में सीजनल फ्रूट। इस रूटीन को फॉलो करिए। अगर आपने अपने घर में अष्टमी वाले दिन कन्याओं को खाना खिलाने के बाद पूरी सब्जी खानी है तो सप्तमी वाले दिन आप एनएलएस की सब्जी खाना ना भूलें। मेरा कहने का मतलब क्या है कि अगर आप सीधा ग्रीन चार्ट के बाद पूरी सब्जी खाएंगे तो स्टमक अपसेट हो जाएगा, पेट खराब हो जाएगा। फिर उससे एक दिन पहले आप सॉल्ट इनटेक करें, एनएलएस की सब्जी खाएं, तो ही अगले दिन ऐसा करें। अगर आप वैसा नहीं करने वाले हैं, आप पूरे नवरात्रे वाइट और ग्रीन चार्ट पे करें और जब नवरात्रे समापन हो जाए तो एनएलएस के येलो डाइट चार्ट को फॉलो करें। इस तरीके से उपवास करने के बाद अगले छः महीने के लिए आप देखिए आपका Energy लेवल और आपकी बॉडी किस तरीके से हर बीमारी और मौसम को सहने के लिए तैयार हो जाती है।